तो इस प्रकार जब डायोड फॉरवर्ड बायस में होता है तो उसमें अत्यधिक धारा प्रवाहित होती है। और ये बोल सकते हैं हम लोग कि जब डायोड फॉरवर्ड बायस में रहता है तो वर्किंग कंडीशन में रहता है, और रिवर्स बायस में उसमें धारा प्रवाहित नहीं होती है। तो हम ये कह सकते हैं कि रिवर्स बायस में डायोड नॉन वर्किंग कंडीशन में आ जाता है। और इसी गुण को उपयोग करके हम एक उपकरण बनाते हैं जिसको हम कहते हैं दिष्टकारी। दिष्टकारी यानी कि रेक्टिफायर। ये रेक्टिफायर ऐसा उपकरण होता है जो प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में कन्वर्ट करता है। हमने प्रत्यावर्ती धारा देखा और दिष्ट धारा देखा। जो प्रत्यावर्ती धारा होती है उसको सभी उपकरणों में इस्तेमाल करने के लिए दिष्ट धारा में कन्वर्ट करने की आवश्यकता पड़ती ही है। तो प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में कन्वर्ट करने के लिए हम रेक्टिफायर यानी दिष्टकारी का इस्तेमाल करते हैं। आपको पता है ये रेक्टिफायर कितने प्रकार का होता है? ये रेक्टिफायर दो प्रकार के होते हैं। एक होता है फुल वेव यानी कि पूर्ण तरंग दिष्टकारी, और दूसरा होता है अर्ध तरंग यानी कि हाफ वेव रेक्टिफायर। अब ये फुल वेव और हाफ वेव रेक्टिफायर हम क्यों बोलते हैं? हमने इससे पहले वाले एसी और डीसी डायनामो का कंस्ट्रक्शन और वर्किंग देखा। हम देखें उसमें कि डायनामो में चुंबकीय क्षेत्र चुंबक के द्वारा लगाया जाता है और उसके बीच में एक आर्मेचर होती है जिसको किसी स्रोत के जरिए घुमाया जाता है। और जब ये आर्मेचर चुंबकीय क्षेत्र में रोटेट करता है, घूर्णी गति करता है, तो उस समय इस आर्मेचर यानी कि आयताकार तांबे की कुंडली में धारा प्रवाहित होने लगती है, मतलब प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। अब इसके कंस्ट्रक्शन में थोड़ा सा चेंज करके हम डीसी और एसी डायनामो बनाते हैं। एसी डायनामो में जब धारा उत्पन्न होती है तो जब ये आर्मेचर घूमता है, एक चक्कर लगाता है, घूर्णी गति कर रहा है तो एक चक्कर लगाएगा। जब ये घूमता है तो हम देखते हैं कि जब ये नीचे से ऊपर की ओर आ रहा है तो धारा इस परिपथ में एक दिशा में बह रही है, और जब यही कुंडली नीचे की तरफ रोटेट करेगी, यहाँ पर ए बी वाला जो हिस्सा था पहले ऊपर की ओर आ रहा था आर्मेचर का, अब वही नीचे की ओर जा रहा है। जब ऊपर की ओर आता है तो धारा एक दिशा में प्रवाहित होती है इस परिपथ में, नीचे सर्किट में हम देखते हैं आउटपुट हमको एक दिशा में मिलता है। और जब वह नीचे की तरफ रोटेट करता है तब धारा की दिशा विपरीत हो जाती है। इसको हमने दिखाया इस बल्ब में नीले और पीले रंग से, एक दिशा में बह रही है तो हमने नीले रंग से दर्शाया, और जब दूसरे दिशा में बह रही है तो हमने पीले रंग से बल्ब को जलता हुआ बताया है। डीसी में क्या होता है, एक ही दिशा में धारा बहती है, और एसी में दोनों दिशा में धारा बहती है।
तो जब ये एक चक्कर लगाता है तो इसके आधे चक्कर में एक दिशा में धारा बह रही है और आधे चक्कर में दूसरी दिशा में धारा बह रही है। इसीलिए हम लोग यहाँ पर एसी की बात करते हैं तो उसको हम चक्र बोलते हैं, क्योंकि ये एसी कैसे उत्पन्न होता है? एक चक्कर से उत्पन्न होता है, इसलिए हम एक चक्र बोलते हैं। अब जब एक दिशा में धारा बहती है तो हम उसको मान लीजिए धनात्मक अर्धचक्र बोल रहे हैं। इसको हम इस ग्राफ से दर्शा रहे हैं प्रत्यावर्ती धारा का, तो ये ऊपर और नीचे की ओर, ऊपर और नीचे की ओर साइन कर्व की तरह बढ़ता हुआ दिख रहा है। तो जब ये ऊपर की ओर है, मान लीजिए एक दिशा में धारा बह रही है, तो उसको हम बोलते हैं धनात्मक अर्धचक्र, आधा चक्र, क्योंकि आधे हिस्से में ही एक दिशा में धारा बहेगी। और जब ये नीचे की ओर आएगा तो धारा की दिशा बदल जाती है। इसलिए एक होता है धनात्मक अर्धचक्र और दूसरा होता है ऋणात्मक अर्धचक्र। तो यहाँ पे अर्धचक्र का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। अर्धचक्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि आधे चक्कर में ही धारा की दिशा एक होती है और आधे चक्कर में धारा की दिशा विपरीत हो जाती है। तो इस प्रकार जब हम प्रत्यावर्ती धारा को दर्शाते हैं तो एक पूर्ण चक्र में दो अर्धचक्र होते हैं, जिसमें कि एक धनात्मक अर्धचक्र होता है और एक ऋणात्मक अर्धचक्र होता है। अब ये रेक्टिफायर फुल वेव और हाफ वेव की तरह किस प्रकार काम करता है, इसका हम लोग पहले परिपथ तैयार करते हैं, परिपथ देखते हैं और उसके बाद इसकी वर्किंग को देखेंगे। तो ये दो प्रकार का होता है, फुल वेव और हाफ वेव। पहले हम पढ़ते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर, यानी कि अर्ध तरंग दिष्टकारी। नाम से समझ में आ रहा है, यहाँ पर सिर्फ आधा ही चक्कर होगा या आधा ही चक्र होगा जिसको वो रेक्टिफाई करेगा, जिसको वो एसी से डीसी में कन्वर्ट करेगा। किस प्रकार ये काम करता है, इसके लिए सर्किट को देखते हैं। इस सर्किट में हम यहाँ पर इस प्रकार का चिन्ह देख रहे हैं। ये चिन्ह प्रत्यावर्ती सिग्नल का होता है। यहाँ पर प्रत्यावर्ती वोल्टता लगाई गई है इस परिपथ में, और यहाँ पर ये दो कुंडली दिख रही हैं और ये दो लकीरें दिख रही हैं। ये चिन्ह होता है ट्रांसफार्मर का। ट्रांसफार्मर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है उच्चाई और एक होता है अपचाई, स्टेप अप और स्टेप डाउन। यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर हमने लगाया है वो है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, यानी कि अपचाई ट्रांसफार्मर। अपचाई ट्रांसफार्मर इसलिए लगाया गया है क्योंकि यहाँ पर जोड़ा गया है डायोड, और डायोड ऐसे अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक युक्ति हैं जो कि कम वोल्टता पे काम करते हैं, इसलिए यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर लगा है वो अपचाई ट्रांसफार्मर है।
इस ट्रांसफार्मर में दो कुंडली है, ये प्राथमिक कुंडली और ये द्वितीयक कुंडली। प्राथमिक कुंडली में फेरे की संख्या अधिक है और द्वितीय कुंडली में फेरे की संख्या कम है। और ये जो दो लकीरें नजर आ रही हैं, ये दो लकीरें इस ट्रांसफार्मर के क्रोध को दर्शाती है। अब इसके द्वितीय कुंडली से हमने जोड़ा है एक डायोड, जिसको हमने दर्शाया डी से। इस डायोड का चिन्ह में हम एक ट्रायंगल और एक लकीर खींचते हैं, तो जो ट्रायंगल हिस्सा होता है वो पी को दर्शाता है, मतलब वो पी प्रकार के अर्धचालक को दिखाता है, और ये लकीर वाला हिस्सा होता है वो एन प्रकार के अर्धचालक को दर्शाता है। अब इस सर्किट को कंप्लीट करने के लिए हमने तारों का इस्तेमाल किया, कनेक्टिंग वायर्स, और यहाँ पर जोड़ा है एक लोड प्रतिरोध। लोड प्रतिरोध आउटपुट लेने के लिए जोड़ा है। यहाँ पर जो सिग्नल हम अंदर दे रहे हैं इस परिपथ में, ये प्रत्यावर्ती वोल्टता जो यहाँ अप्लाई कर रहे हैं उसका निर्गत प्राप्त करने के लिए हम यहाँ पर ये लोड रेजिस्टेंस लगाए हैं, जिसको आर एल से दर्शाया गया है। यहाँ पर हम दोनों टर्मिनल को एक्स और वाई से चिन्हित कर देते हैं। अब जब प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित होगी इस ट्रांसफार्मर में, तो प्रत्यावर्ती धारा उसमें दोनों चक्र होंगे, धनात्मक अर्धचक्र और ऋणात्मक अर्धचक्र। मान लीजिए जब इस ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली में प्रत्यावर्ती वोल्टता लगाई गई, ये ट्रांसफार्मर की दोनों कुंडलियां, एक्चुअली ट्रांसफार्मर जो है वो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत से काम करता है, इसलिए जब इस कुंडली में, प्राथमिक वाली कुंडली में जब प्रत्यावर्ती वोल्टता लगाई जाएगी तो दूसरे कुंडली में अपने आप प्रेरण के कारण विपरीत दिशा में वोल्टता उत्पन्न हो जाती है। तो मान लीजिए जब हम एसी का प्रत्यावर्ती वोल्टता लगाने पर किसी क्षण में जो द्वितीय कुंडली है, सेकेंडरी कॉइल, प्राथमिक को पी से दर्शाया है और द्वितीय को एस से, तो जो सेकेंडरी कॉइल है उसके ए और बी दो टर्मिनल हैं। जो ए टर्मिनल है वो धनात्मक विभव पे है और बी टर्मिनल ऋणात्मक विभव पे है, मतलब ए प्लस है और बी माइनस है। अब इस कंडीशन में जो डायोड का पी हिस्सा है वो प्लस से जुड़ गया और जो एन हिस्सा है, मतलब एन टाइप का जो अर्धचालक है डायोड में, वो इस लोड प्रतिरोध के थ्रू एन मतलब माइनस वाले सिरे से जुड़ गया इस कुंडली के। इसका मतलब P जुड़ा है प्लस से और N जुड़ा है माइनस से। जब P plus से और N minus से जुड़ता है तो डायोड कौन सी अभिनति में होता है? तब डायोड अग्र अभिनति में होता है और अग्र अभिनति में डायोड वर्किंग कंडीशन में होता है, उसमें से धारा प्रवाहित होती है। इसका मतलब इस कंडीशन में धारा इस डायोड के थ्रू प्रवाहित होगी, जो आउटपुट हम यहाँ पर लोड रेजिस्टेंस में देख सकते हैं।
यदि इसको हम ग्राफ में प्लॉट करें, मतलब निवेशी प्रत्यावर्ती वोल्टता और निर्गत वोल्टता को प्लॉट करें, तो हमने निवेशी वोल्टता दी थी, धनात्मक अर्धचक्र लिया हमने, तो आउटपुट में भी हमको एक धनात्मक अर्धचक्र प्राप्त हुआ। अब बात करते हैं ऋणात्मक अर्धचक्र की। एसी है तो ऋणात्मक अर्धचक्र भी आएगा। उस ऋणात्मक अर्धचक्र में ए वाला हिस्सा, मतलब द्वितीय कुंडली का ए हिस्सा, ए सिरा माइनस हो जाता है और बी सिरा प्लस हो जाता है। उस कंडीशन में डायोड का पी सिरा किससे जुड़ा है? ऋणात्मक सिरे से, और एन सिरा किससे जुड़ा है? धनात्मक सिरे से। जब पी ऋण से जुड़े और एन वाला हिस्सा धन से जुड़े तो डायोड कौन सी अभिनति में होता है? तो डायोड पश्च अभिनति में होता है, और पश्च अभिनति में डायोड नॉन वर्किंग कंडीशन में होता है, उसमें से धारा प्रवाहित नहीं होती। इसका मतलब हमने निवेशी सिग्नल तो दिया, लेकिन आउटपुट में हमको कोई भी सिग्नल प्राप्त नहीं होगा। उस कंडीशन में यदि हम निर्गत सिग्नल का ग्राफ देखें तो यहाँ हमको कुछ भी नहीं मिलेगा, ब्लैंक, क्योंकि वहाँ हमको कोई भी सिग्नल प्राप्त हुआ ही नहीं। फिर ये चक्र तो चलता रहेगा। फिर धनात्मक अर्धचक्र में देखें तो डायोड अग्राभिनति में होगा और हमको निर्गत सिग्नल प्राप्त होगा। फिर धनात्मक अर्धचक्र था तो फिर निर्गत सिग्नल प्राप्त हुआ। फिर ऋणात्मक अर्धचक्र आएगा तो डायोड नॉन वर्किंग कंडीशन में हो जाएगा, रिवर्स बायस में हो जाएगा और हमको निर्गत में कोई भी सिग्नल प्राप्त नहीं होगा। एक्स वाई जो लोड प्रतिरोध बनाया है वहाँ पे कोई भी निर्गत सिग्नल प्राप्त नहीं होगा और ये चक्र चलते जाएगा। तो हम देखते हैं कि प्रत्येक धनात्मक अर्धचक्र में हमको निर्गत सिग्नल प्राप्त हो रहा है और ऋणात्मक अर्धचक्र में हमको कोई भी आउटपुट प्राप्त नहीं हो रहा है। इसका मतलब धारा की दिशा एक हो गई, एक अर्धचक्र प्राप्त हो रहा है मतलब हमको धारा की एक ही दिशा मिल रही है। और जब धारा की एक ही दिशा मिलती है या कह सकते हैं सिग्नल की एक ही दिशा मिलती है तो वो कहलाता है डीसी, यानी कि डायरेक्ट करंट। यहाँ पर हमने एसी को डीसी में कन्वर्ट किया इस हाफ वेव रेक्टिफायर की सहायता से, लेकिन यहाँ पर केवल धनात्मक अर्धचक्र ही हमको प्राप्त हुए, ऋणात्मक प्राप्त नहीं हुआ, इसलिए इसका नाम रखा गया है हाफ वेव रेक्टिफायर, यानी कि अर्ध तरंग दिष्टकारी। केवल आधे आधे तरंग हमको प्राप्त हो रहे हैं।
और यही दोष इस हाफ वेव रेक्टिफायर का है कि इसमें पूरा सिग्नल रेक्टिफाई नहीं होता। रेक्टिफाई मतलब डीसी में कन्वर्ट नहीं होता, सिर्फ आधे आधे सिग्नल है वो डीसी में कन्वर्ट होते हैं। तो ये सिग्नल जो निर्गत में प्राप्त हो रहा है वो कैसा सिग्नल होता है? वो असंतत यानी कि डिसकंटिन्यूअस होता है। और दूसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि आ, आ, मान भी चेंज हो रहा है, परिवर्तित हो रहा है डीसी का जो प्राप्त हुआ है। इसका मतलब ये कैसी डीसी है? ये विशुद्ध डीसी नहीं होती है, बल्कि ये पल्सेटिंग डीसी है, मतलब स्पंदमान डीसी है, स्पंदों के रूप में हमको प्राप्त हो रही है। और इसमें एसी के घटक यानी कि रिपल्स भी हमको प्राप्त होंगे। और इसी कमी को दूर करने के लिए, मतलब ये केवल हाफ वेव को ही रेक्टिफाई कर रहा है, इस कमी को दूर करने के लिए फुल वेव रेक्टिफायर इस्तेमाल किया जाता है। अब ये फुल वेव रेक्टिफायर का कंस्ट्रक्शन किस प्रकार होता है ये हम देखते हैं। इस चित्र में देखें तो चित्र लगभग वही है, बस यहाँ पर डायोड दो लगे हैं, डायोड D1 और डायोड D2। और यहाँ पर जो ट्रांसफार्मर है वो सेंटर टैप ट्रांसफार्मर है, यानी कि मध्य निष्कासी ट्रांसफार्मर। मध्य निष्कासी ट्रांसफार्मर में ट्रांसफार्मर के मध्य बिंदु से एक तार निकली होती है और ये तार बाहर सर्किट में जोड़ने के काम आती है। और ये तार जो मध्य बिंदु से निकली है इसको हम बोलते हैं, मतलब जो मध्य बिंदु है जहाँ से तार निकली है उस बिंदु को हम कहते हैं टैपिंग पॉइंट, यानी कि निष्कासी बिंदु। अब वही प्रत्यावर्ती वोल्टेज यहाँ पे लगाया जा रहा है, हमने प्रत्यावर्ती सिग्नल दिया है। ट्रांसफार्मर अपचाई ट्रांसफार्मर ही है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, क्योंकि डायोड लो वोल्टेज में काम करता है। यहाँ पे दो डायोड लगे हैं, D1 और D2, और जो लोड प्रतिरोध है इन दोनों के बीच से जुड़ी एक तार से सेंट्रल टैप है इस ट्रांसफार्मर के साथ, जिसको हमने RL से दर्शाया, जिसके दोनों सिरे X और Y हैं। अब इसकी कार्यविधि देखते हैं। जब हम इसमें प्रत्यावर्ती वोल्टता लगाते हैं तो धनात्मक अर्धचक्र में मान लीजिए ए सिरा धन है और बी सिरा ऋण है। अब यहाँ पर यह होता है कि जब हम धनात्मक अर्धचक्र की बात करें तो एक उच्च विभव में हो जाएगा और एक दूसरा निम्न विभव में होगा। अब D1 की बात करें, जो डायोड D1 है, इसका P सिरा A से जुड़ा हुआ है और N सिरा जो है इस लोड प्रतिरोध के द्वारा ये सेंट्रल टैपिंग ट्रांसफार्मर से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर जो A और T में विभव का अंतर है, उसमें A T के कंपैरिजन में उच्च विभव में होगा और T A के कंपैरिजन में निम्न विभव में होगा। इसलिए यहाँ पर डायोड D1 P सिरा उच्च विभव से और N सिरा निम्न विभव से जुड़े होने के कारण अग्र अभिनति यानी कि फॉरवर्ड बायस में आ जाता है और ये वर्किंग कंडीशन में हो जाता है। वहीं जब हम D2 की बात करें, क्योंकि D2 भी इस परिपथ में जुड़ा हुआ है, D2 का P हिस्सा, इस डायोड का P सिरा B से जुड़ा हुआ है। B का T के कंपैरिजन में जो स्टेपिंग पॉइंट है, उस स्टेपिंग पॉइंट के कंपैरिजन में B ऋणात्मक विभव है और T इससे उच्च विभव में है। P सिरा निम्न विभव से जुड़ा है और N सिरा इस डायोड का उच्च विभव से जुड़ा हुआ है, जिसके कारण डायोड D2 कौन से अभिनति में आ जाएगा? ये पश्च अभिनति में आ जाएगा। पश्च अभिनति में आ गया, इसका मतलब ये नॉन वर्किंग हो जाएगा और इसमें से धारा प्रवाहित नहीं होगी। तो जो जो भी धारा यहाँ पर प्रवाहित होगी वो किसके थ्रू प्रवाहित होगी? सिर्फ धारा ऊपर वाले परिपथ से ही प्रवाहित होगी और धारा D1 diode से होते हुए इस लोड प्रतिरोध में X से Y की ओर प्रवाहित होगी और हमको एक निर्गत सिग्नल प्राप्त होगा। यहाँ पर X से लेकर Y की ओर प्रवाहित हो रही है, धारा की एक निश्चित दिशा हो गई X से लेकर Y, हमको आउटपुट में एक सिग्नल प्राप्त होगा। जब नेक्स्ट अर्धचक्र आता है, मतलब ऋणात्मक अर्धचक्र, उस ऋणात्मक अर्धचक्र में यहाँ पर वोल्टता चेंज हो जाएगी, विभवांतर बदल जाएगा, यहाँ B धनात्मक हो जाएगा और A ऋणात्मक हो जाएगा। अब डायोड D1 की बात करते हैं। जो डायोड D1 है, इसका P terminal, P region A से जुड़ा है और A निम्न विभव में है इस टैपिंग पॉइंट T की तुलना में। टैपिंग पॉइंट T अभी उच्च विभव में आ जाएगा और A निम्न विभव में, और इसका N सिरा, डायोड D1 का N सिरा इस टैपिंग पॉइंट से जुड़ा हुआ है जो कि उच्च विभव में है। इसका मतलब P जो है निम्न विभव से जुड़ा हुआ है और N हिस्सा डायोड D1 का वो उच्च विभव से जुड़ा हुआ है, जिसके कारण डायोड D1 reverse bias में आ जाता है और ये नॉन वर्किंग हो जाता है। डायोड D2 को देखते हैं।
डायोड D2 ये का पी हिस्सा अब बी से जुड़ा है, बी हिस्सा अभी उच्च विभव में है इस टैपिंग पॉइंट टी की तुलना में। जो टैपिंग पॉइंट टी है उससे क्या जुड़ा हुआ है, इस डायोड D2 का एन हिस्सा जुड़ा हुआ है, मतलब एन ऋणात्मक विभव से जुड़ा हुआ है निम्न विभव से, और जो पी हिस्सा है वो उच्च विभव से जुड़ा हुआ है, जिसके कारण डायोड D2 forward bias में आ जाता है, यानी कि अब ये वर्किंग हो जाता है। तो अब इस परिपथ में कौन सा हिस्सा काम करने लगेगा? ऊपर वाला हिस्सा हमारे लिए बेकार हो गया क्योंकि ये डायोड अब नॉन वर्किंग कंडीशन में है। सिर्फ नीचे वाला हिस्सा हमारे लिए उपयोगी है और जितनी भी धारा है वो नीचे वाले परिपथ से ही प्रवाहित होगी। और हम आउटपुट में देखें, इस लोड रेजिस्टेंस में देखें तो x से लेकर y की ओर धारा प्रवाहित होगी और आउटपुट में हमको लोड, अ, रेजिस्टेंस में हमको आउटपुट प्राप्त होगा। और इसका यदि ग्राफ से देखें हम तो धनात्मक अर्धचक्र में भी हमको एक, अ, आउटपुट प्राप्त हो रहा था जो x से y की दिशा में था। ऋणात्मक अर्धचक्र में भी आउटपुट प्राप्त हो रहा है और इस आउटपुट की दिशा क्या है, इस आउटपुट की दिशा भी x से y ही है। इसलिए ऋणात्मक अर्धचक्र में यदि हम निर्गत यानी आउटपुट देखें तो वो भी कैसा होगा, उसी, उसी दिशा में होगा, मतलब वो धनात्मक ही रूप में होगा, क्योंकि जब धारा की दिशा नहीं बदलती तब हम उसको ऋणात्मक चक्र नहीं लेते हैं, हम उसको धनात्मक चक्र में ही लेते हैं। तो यहाँ पर ऋणात्मक अर्धचक्र निवेशी में देने के बाद भी हमको धनात्मक अर्धचक्र आउटपुट में प्राप्त हो रहा है और ये प्रक्रिया आगे बढ़ते रहेगी। मतलब नेक्स्ट अर्धचक्र आएगा धनात्मक वाला, फिर डायोड D1 forward bias में होगा, वर्किंग हो जाएगा और उसमें से सिग्नल प्रवाहित होगा और लोड रेजिस्टेंस RL में X से लेकर Y तक धारा प्रवाहित होगी और हमको आउटपुट सिग्नल प्राप्त होगा। ऋणात्मक अर्धचक्र में डायोड D2 forward bias में हो जाएगा, D1 reverse में हो जाएगा, धारा अब D2 से प्रवाहित होगी और X से लेकर Y तक प्रवाहित होगी इस लोड रेजिस्टेंस के अक्रॉस। धारा की दिशा यहाँ चेंज नहीं हो रही है, इसलिए आउटपुट में हमको फिर से एक निर्गत, निर्गत सिग्नल प्राप्त होगा जिसकी दिशा पहले दिशा की ही, पहले जैसे ही दिशा की ओर होगी। और इस प्रकार यहाँ पर पूरे तरंग हैं एसी के प्रत्यावर्ती वोल्टता के, वो रेक्टिफाई हो गए। धारा की दिशा एक ही है, इसलिए ये रेक्टिफायर एसी को डीसी में पूर्ण रूप से कन्वर्ट कर चुका है, इसलिए इसे हम फुल वेव रेक्टिफायर कहते हैं। इसमें दोनों ही अर्धचक्र डीसी के रूप में, सिग्नल के रूप में हमको प्राप्त हो चुके हैं। इसीलिए full wave rectifier half wave rectifier की तुलना में ज़्यादा लाभदायक है, क्योंकि हाफ वेव रेक्टिफायर हम लेते हैं तो खाली आधे चक्र ही उसके रेक्टिफाई होते हैं, जिसके कारण उसकी दक्षता कम होती है, यानी कि 40% लगभग उसकी दक्षता होती है। और फुल वेव रेक्टिफायर में दोनों ही अर्ध चक्र रेक्टिफाई हो जाते हैं, इसके कारण इसकी दक्षता बढ़ जाती है और ये लगभग 80% हो जाती है। पर इस फुल वेव रेक्टिफायर के भी दोष हैं। दोष इसलिए क्योंकि ये भी जो डीसी है ये विशुद्ध डीसी नहीं होती है। यहाँ पर भी आप देखोगे कि धारा का मान जीरो से लेकर अधिकतम हो रहा है और फिर शून्य हो रहा है, फिर जीरो से अधिकतम हो रहा है, फिर शून्य हो रहा है। इसका मतलब ये डीसी भी कांस्टेंट डीसी नहीं है, बल्कि ये भी फ्लक्चुएटिंग डीसी है। इसका मतलब चाहे रेक्टिफायर फुल वेव हो या हाफ वेव हो, दोनों में जो आउटपुट सिग्नल है उसकी प्रकृति स्पंदमान यानी कि पल्सेटिंग होती है। इसमें एसी और डीसी दोनों ही अव्यय यानी कि कंपोनेंट होते हैं। अब डीसी अवयव में से एसी अवयव हटाने के लिए हम यहाँ पर लगाते हैं फिल्टर परिपथ यानी कि फिल्टर सर्किट। ये फिल्टर सर्किट प्रेरक कुंडली या फिर संधारित्र को लेकर बनाया जाता है। जब इस दिष्टकारी के लोड प्रतिरोध के साथ प्रेरक कुंडली को श्रेणी क्रम में और संधारित्र को समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है तो ये बन जाता है फिल्टर सर्किट, और ये डीसी अवयव में से एसी अवयव को हटा देता है या फिल्टर कर देता है। इसलिए इसका नाम फिल्टर सर्किट रखा जाता है, क्योंकि ये दोनों को अलग-अलग करने का काम करता है। अब जब इस लोड प्रतिरोध के साथ प्रेरक कुंडली लगाकर फिल्टर सर्किट बनाई जाती है तो इसका परिपथ कुछ इस प्रकार दिखता है। इसमें लोड प्रतिरोध के साथ श्रेणी क्रम में प्रेरक कुंडली जोड़ी गई है और ये प्रेरक कुंडली अब सिग्नल के प्रवाह में रुकावट डालेगी और इस रुकावट को हम कहते हैं प्रतिघात। और यहाँ पर कुंडली लगी है इसलिए इसको हम लोग प्रेरकीय प्रतिघात के नाम से जानते हैं। और जो प्रेरकीय प्रतिघात का सूत्र होता है वो होता है एक्स एल। एल इसलिए लिखते हैं क्योंकि यहाँ पे प्रेरक कुंडली लगी गई है। एक्स एल बराबर two pi nu into L. यहाँ पर न्यू फ्रीक्वेंसी है सिग्नल की, मतलब यदि डीसी होगा तो डीसी की आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? डीसी की आवृत्ति शून्य होगी। और यदि हम एसी लेते हैं तो उसकी आवृत्ति हमको देखने को मिलती है। जितनी ज़्यादा आवृत्ति होगी, न्यू का मान उतना अधिक होगा और उतनी ही प्रतिघात उस फिल्टर सर्किट के द्वारा सिग्नल के प्रवाह में लगाई जाएगी। इसका मतलब जब एसी और डीसी दोनों ही इस सर्किट से प्रवाहित होंगे तो डीसी तो आसानी से प्रवाहित हो जाएगा, क्योंकि डीसी में फ्रीक्वेंसी का मान ज़ीरो है। यहाँ ज़ीरो रखेंगे तो एक्सएल बराबर हमको ज़ीरो मिलेगा। एक्सएल बराबर ज़ीरो, इसका मतलब ये प्रेरक कुंडली वाला जो परिपथ है वो डीसी के प्रवाह में कोई भी अवरोध नहीं डालेगा और डीसी इस सर्किट से पार हो जाएगी और लोड प्रतिरोध में हमको डीसी आउटपुट प्राप्त होगा। और यदि एसी अव्यय यहाँ पर आएँगे तो जितनी उसकी फ्रीक्वेंसी होगी उसके आधार पर यहाँ पर प्रतिघात लगेगा और ये एसी को रोक देगा। तो आउटपुट में हमको क्या प्राप्त हो रहा है? केवल डीसी। तो इस प्रकार फिल्टर सर्किट लगा के दोनों अवयवों को अलग-अलग किया जाता है। अब यदि ये फिल्टर सर्किट संधारित्र को लेकर बनाया गया है तो संधारित्र को कौन से क्रम में जोड़ते हैं? समांतर क्रम में जोड़ते हैं लोड प्रतिरोध के साथ। और जब अर्ध चक्र में, मान लीजिए एक अर्ध चक्र में जब सिग्नल इसमें से पास होगा, प्रवाहित होगा, तो ये संधारित्र चार्ज हो जाएगा, मतलब आवेशित हो जाएगा। जितना इस अर्ध चक्र का शिखर मान है उतने मान तक का ये संधारित्र आवेशित हो जाएगा, चार्ज हो जाएगा। उसके बाद इस आवेश का अनावेशन होगा, डिस्चार्ज होगा इस लोड प्रतिरोध में, क्योंकि दोनों समांतर क्रम में जुड़े हैं। जब समांतर क्रम में जुड़े होते हैं तो सिग्नल के प्रवाह के लिए दो मार्ग हो जाते हैं, इसलिए जो चार्ज इस संधारित्र पर आए हैं, जितने आवेशों से ये, जितने चार्ज से ये आवेशित हुआ है, उसका निरावेशन होगा उस लोड प्रतिरोध में। और इस संधारित्र के सिरों के, सिरों में विभव का डिफरेंस आने लगेगा। लेकिन तब तक दूसरा अर्धचक्र आ जाता है और दूसरे अर्धचक्र में फिर ये संधारित्र उसके शिखर मान तक चार्ज हो जाता है। इस प्रकार फिर निरावेशन की प्रक्रिया होगी, तो जो संधारित्र है वो चार्ज होते जाएगा हर अर्धचक्र में। निरावेशन की प्रक्रिया तो होती ही है, वोल्टता में भी डिफरेंस आता ही है, लेकिन हर अर्धचक्र में वो अर्धचक्र के शिखर मान तक बार-बार चार्ज हो जाता है।
और इस प्रकार इसमें हम देखें तो इसका सिग्नल किस प्रकार प्राप्त होता है आउटपुट में, इस प्रकार सिग्नल आउटपुट में प्राप्त होता है। लेकिन ये सिग्नल यदि हम देखें तो इसमें अभी भी फ्लक्चुएशन हमको नजर आ रहा है, मतलब ये अभी भी पूर्ण रूप से शुद्ध डीसी नहीं है, इसमें अभी भी कुछ एसी अवयव हमको दिख रहे हैं, यानी कि रिपल्स हमको, अ, संधारित्र वाले फिल्टर सर्किट में प्राप्त होते हैं। तो यदि दोनों को कंपेयर करें तो संधारित्र वाले फिल्टर सर्किट में अभी भी कुछ रिपल्स, अ, रिपल्स बच जाते हैं, जबकि कुंडली वाले फिल्टर सर्किट में टोटली एसी और डीसी सेपरेट हो जाते हैं।